किसान की आस फसल पर्टिकी होती है फसल ही उसे साल भर का सुकून देती है फसल कमजोर हो तो किसान भी अपने आपको कमजोर महसूस करने लगता है ऐसे ही हालात में केशुराम को नारायन सेवा संस्थान ने उसका निशुर्क विवा करवा कर उसे दी जिन्दगी की नई सौगात साधी नहीं कर सकते थे इसलिए हमने नारायन सेवा की साधी की और नारायन सेवा सस्था की और से बस आई हमें दिल्ली दे गए और हमारे दुमदाम से साधी कर गए दोनों पती पत्नी अब जिन्दगी के हमसफर हैं खेत खलिहान हो या घर का आंगन पती पत्नी बड़ी महनत से बड़ी लगन से अपने कामों को अनजाम देते हैं घर के पाले हुए पश्वों की प्रती अपनी सिम्मेदारी बखुबी निभाते हैं पत्नी अपने पत्नी के लिए बड़ी लगन से सारे काम खुशी खुशी करती है जिससे घर आंगन खुशीयों से भरा रहे ये पती-पत्नी अपनी नई जिन्दगी के लिए संस्थान का शुक्रिया अदा करते हैं हमारी चादी वी डेड़ साल हो गए और हम बहुत खुशें नाराण्चिवा सस्ता को बहुत बहुत तन्यवाद